जब तुमने मुझसे कहा तुम्हें मुझसे प्रेम है तो मैंने बर्फ से ढखे पहाड़ों पर सुबह की पहली धूप को देखा रात के छीने हुए रंग दुनिया को वापस लोटाती हुई सुनहरी चमकती धूप फिर जब तुमने मुझसे कहा मैं एक घर में रहना चाहती हूँ तो मैंने मध्धम सी आवाज में एक राख सुना मुझे अच्छी तरह याद है तुमने थोड़ी देर बात कहा था तुम्हारे साथ मैं एक घर में रहना चाहती हूँ तुम्हारे साथ और उस राख के सारे सुर कोमल हो गए फिर तुमने मेरा हाथ पकड़ा और हम बच्पन में सुनी हुई कहानियों के अंत के बात जैसा जीने लगे जहां सब सुक से रहते हैं उसके बात के कुछ दिन मुझे याद नहीं है शायद सुक से बीते होंगे फिर एक दिन तुमने मुझसे कहा अब हमें अलग हो जाना चाहिए और मैंने देखा कि मैं कहानी के अंत पर खड़ा हूँ अंत के बात का जिया जा चुका है और शुरुवात के लिए तुम नहीं हो हेलो दोस्तो मैं हूँ गोपाल दर्थ और इस वीडियो में इस कविता में अगर आपको कोई भी बात अच्छी लगी हो तो से फैलाएं लोगों तक पौचाएं और पसंद करें विच मेंस लाइक शेर और सब्सक्राइब और कीप वाचिए स्ब्सक्राइब थैंक य।